Trishul Education में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं विनोद मियां और आज हमारा जो टॉपिक है जिसके ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं, जिसको विस्तार से पढ़ने वाले हैं, उस टॉपिक का नाम है अल्पाधिकार का बिक्री अधिकतम मॉडल। अल्पाधिकार का बिक्री अधिकतम मॉडल, जिसे इंग्लिश में कहते हैं sales maximisation model of oligopoly. तो जहां पीछे जुड़ गया ओलिगोपोली, अल्पाधिकार का। अब जो ये मॉडल है, सबसे पहले बात करते हैं कि ये मॉडल दिया किसने। तो इस मॉडल को देने का जो काम किया, ये इस मॉडल का जो विकास किया, जो प्रतिपादन किया, वो किया प्रोफेसर डब्ल्यू जे बामोल ने। किसने किया? बामोल ने किया। इसलिए इसे बामोल का बिक्री अधिकतम मॉडल भी कहा जाता है। अब मॉडल कहो, अब चाहे सिद्धांत कहो, दोनों बात एक ही है। बामोल ने एक पुस्तक लिखी, एक किताब लिखी, उसका नाम था business behaviour value and growth. Business behaviour value and growth. और ये जो किताब थी ये छपी कब? 1967 में, उन्नीस सौ सड़सठ में इसका प्रकाशन हुआ। और इसी किताब के अंदर, इसी बुक के अंदर उसने अपना ये सिद्धांत दिया, अल्पाधिकार का बिक्री अधिकतम मॉडल। अब ये मॉडल में वो कहता क्या है, इसको समझते हैं कि किसी फर्म का अल्पाधिकार की बात कर लेते हैं थोड़ा सा, कि अल्पाधिकार बाजार की कौन सी कंडीशन होती है, कि अल्पाधिकार बाजार की उस स्थिति को कहते हैं कि जहां पर फर्मों की संख्या कम होती है, ज्यादा नहीं होती है। जैसे आप वर्तमान में देखें तो मोबाइल बनाने वाली कंपनियां कितनी है भाई, हजारों में तो है नहीं, उनकी संख्या कम ही है। इसी प्रकार से टीवी बनाने वाली कंपनियां कितनी है, कम है। इसी प्रकार से यदि हम बात कर दें कंप्यूटर बनाने वाली कंपनियां कितनी है, कम है। तो अल्पाधिकार में कंपनियों की संख्या या फर्मों की संख्या कम होती है और उनमें पाया जाता है कंपटीशन। किसके लिए? अपनी वस्तुओं को बेचने को लेकर। हम हम चाहता है कि मैं ज्यादा अपना साबुन बेचूं, इधर लक्ष्य कह रहा कि मैं ज्यादा बेचूं, तो इस प्रकार से अपनी वस्तु की बिक्री को बढ़ाना चाहते हैं और लाभ प्राप्त करना चाहते हैं, पैसा ज्यादा कमाना चाहते हैं। ये होता है अल्पाधिकार। अब बात करते हैं बामोल के मॉडल के बारे में। तो बामोल ने क्या कहा, किसी फर्म का अंतिम उद्देश्य लाभ को नहीं बिक्री को अधिकतम करना है। बामोल कहता है कि किसी भी फर्म का जो अंतिम उद्देश्य है, अंतिम उद्देश्य क्या, पहला ही जो उसका उद्देश्य है ये है कि लाभ को अधिकतम नहीं करना है, बल्कि क्या करना है, बिक्री को बढ़ाना है। जिस वस्तु का वह प्रोडक्शन कर रही है, उत्पादन कर रही है, उसकी बिक्री को बढ़ाना है। बिक्री को बढ़ाने का अर्थ हो गया कि 50 की जगह 60, 70, 80, 90 लाख, 2 लाख, इस प्रकार से वस्तुओं की बिक्री की संख्या को बढ़ाना है।
बिक्री से अर्थ क्या है उसका, किसका? bamoul का, क्योंकि उसने कहा बिक्री को बढ़ाना है। आगे लिखा हुआ है यहीं पे ऊपर बिक्री अधिकतम मॉडल। तो बिक्री से उसका अर्थ है कि वस्तुओं को बेचकर प्राप्त कुल आय अधिकतम करना है, यानी कि जो वस्तुएँ हैं जितनी ज्यादा बिकेंगी, वस्तुएँ जितनी ज्यादा बिकेंगी तो उनसे जो आय प्राप्त होगी, यानी कि जो पैसा प्राप्त होगा उसको क्या करना है, अधिकतम करना है, मतलब, मतलब मोटा मुनाफा कमाना है। ओके, तो ये हो गया bamoul का बिक्री का अधिकतम मॉडल। यहां से आप लिखना शुरू करेंगे, ठीक है। इसके बाद यहां पे चलेंगे हम थोड़ा, यहां पे लिखा है अन्य नाम, अर्थात जो bamoul का बिक्री अधिकतम मॉडल है उसके अन्य नाम भी है। अन्य नाम क्या है भाई? देखिए, बिक्री अधिकतम सिद्धांत है। अगला नाम उसका क्या है? आय अधिकतम सिद्धांत भी है। अब इसके आगे बात करते हैं कि जो ये मॉडल उसने दिया है, ये सिद्धांत जो उसने दिया है कि फर्म को क्या करना है, बिक्री पर ज्यादा ध्यान देना है। किस पर ध्यान देना है? बिक्री, बिक्री बढ़ाओ भाई, वस्तुओं की सेल ज्यादा करो, ज्यादा से ज्यादा सेल करो तो पैसा तो अपना भी आप आ जाएगा। ज्यादा से ज्यादा सेल करने पर पैसा स्वयं ही आ जाएगा, और यदि सेल कम होगी तो पैसा भी कम आएगा, सीधी सी बात है। अब यहां पर देखिए मॉडल लिखा हुआ है, तो उसका जो मॉडल है वो दो प्रकार का है, एक है उसका स्थैतिक मॉडल और दूसरा है उसका गत्यात्मक model. Static model and dynamic model. तो जो हम यहां पर पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं उसका स्थैतिक मॉडल, और वो भी है विज्ञापन रहित, क्योंकि उसका जो स्थैतिक मॉडल है वह विज्ञापन सहित भी है और एक विज्ञापन रहित भी है। तो रहित का अर्थ हो गया कि वस्तुओं की जो सेल की जा रही है, बिक्री की जा रही है, उसका प्रचार प्रसार पर पैसा खर्च नहीं करना है, कोई बोर्ड कोई होल्डिंग वगैरह नहीं लगाना है। तो अभी हम जिसको यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं या पढ़ रहे हैं वह है स्थैतिक मॉडल, विज्ञापन रहित, जिसपे विज्ञापन में खर्चा नहीं किया जाता है। और यह मॉडल जो स्थैतिक है यह एक वस्तु का मॉडल है। यहाँ पर मेरा लिखा हुआ है एक वस्तु, नहीं कि स्थैतिक मॉडल जो भी हम पढ़ रहे हैं वो एक वस्तु की बिक्री को लेकर है। इतना आप लिखेंगे। इसके बाद आ जाते हैं इसके एजम्पशन, मान्यताएं, कि जिनको मानकर चलता है कौन, bamoul की ये चीजें होनी चाहिए तभी जाके कोई फर्म अपनी बिक्री को अधिकतम कर सकती है, आगे बढ़ा सकती है। तो मान्यताएं क्या है भाई? फर्म की एक समय अवधि होती है, यानी कि जो फर्म है जो किसी वस्तु को बेचने का काम कर रही है, माना वो जूता बेचने का काम कर रही है, तो ऐसा नहीं है कि उसका टाइम ही टाइम दे रखा है, उसके पास टाइम है माना एक साल है, क्या है? टाइम फिक्स है कि आपको एक साल के अंदर बिक्री बढ़ानी है। अरे नहीं बढ़ाएँगे तो क्या होगा भाई, नीचे जाएगी कंपनी, घाटा होगा ना। तो घाटा कमाना फर्म का मकसद नहीं है, क्योंकि फर्म जो है वो प्राइवेट है। फर्म क्या है? प्राइवेट है। तो प्राइवेट जितनी कंपनी है उनका मकसद क्या है? लाभ कमाना भाई, पैसा कमाना है। दुकानदार का काम क्या है? पैसा कमाना है। तो इसलिए फर्म का एक टाइम पीरियड होता है भाई, मान लीजिए एक साल है, एक साल में आपने ये काम करना है कि बिक्री को अधिक से अधिक बढ़ाने का काम करना है, फिर अगले साल देखेंगे क्या होता है। अगला है, फर्म न्यूनतम लाभ के साथ अधिकतम बिक्री की आशा करती है। कि फर्म न्यूनतम लाभ के साथ अधिकतम बिक्री की आशा करती है, अर्थात फर्म फिक्स कर देती है कि इस रेट पे हमें वस्तु को बेचना ही बेचना है, ठीक है, इस रेट से नीचे हम नहीं बेचेंगे, हाँ इससे ऊपर बिकेगी तो बहुत अच्छी बात है। ओके, इसका मीनिंग ये है। अगला है, न्यूनतम लाभ फर्म का निर्धारित होता है। जिस न्यूनतम लाभ की हम बात कर रहे हैं वो फर्म स्वयं निर्धारित नहीं करती है। कि वर्तमान में जो फर्में बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं, जैसे पेप्सी है, कोका कोला है, ठीक है, टाटा मोटर्स है, रिलायंस जियो है, ऐसे तमाम जितनी भी कंपनियां हैं, इनके लाभ कहां पर निर्धारित होता है, ये बतला रहा है उनके शेयरों के बाजार मूल्य से, अर्थात उनके जो शेयर हैं उसकी बाजार में वैल्यू कितनी है, मूल्य कितना है। तो मूल्य किस फर्म का, किस कंपनी के शेयरों का मूल्य सबसे ज्यादा होता है, उसका होता है कि जो कि बाजार में सबसे ज्यादा ताकतवर होती है, जिसका नेम और फेम दोनों बाजार में होते हैं, उसके शेयरों का मूल्य ज्यादा होता है भाई। अब पता चला कोई कंपनी नाम सुना ही नहीं है, फ्रॉड कंपनी है, उसने बेचना शुरू कर दिया, तो उस कंपनी के शेयर का जो मूल्य होगा वो सबसे कम होगा, क्योंकि उसको लोग खरीदेंगे ही नहीं, ठीक है। और जो कंपनियां लाभ में चल रही हैं उन्हीं के शेयर तो लोग खरीदते हैं ना। तो इस प्रकार से शेयर धारक क्या बन जाते हैं, मतलब जितना प्रतिशत शेयर खरीदो उतना ही आप भी मालिक बन जाएंगे। यदि हंड्रेड परसेंट में आपने पचास परसेंट खरीद दिया तो पचास परसेंट हिस्से के मालिक आप होगे, ठीक है। तो न्यूनतम लाभ फर्म का निर्धारित होता है उसके शेयर बाजार में जो उसके शेयर हैं उसके द्वारा कि कितनी वैल्यू है उसकी। अगला है, फर्म अल्पाधिकारी है। पहले बात कर चुका हूं, जो bamoul का सिद्धांत है वो अल्पाधिकार के लिए उसने बनाया है। तो अल्पाधिकारी फर्म है, उसका जो लागत वक्र है, ठीक है, लागत वक्र, उसका जो शेप होता है वो यू आकार का होता है। यहाँ पे लिखा है इंग्लिश का यू, ठीक है, यू आकार का होता है। मांग वक्र का ढाल, अर्थात जो मांग वक्र है वो ढालू होता है, उसका ढाल ऋणात्मक होता है। इसका मीनिंग ये हो गया कि जैसे जैसे कीमत घटती है तो क्या होता है, वस्तु की मांग बढ़ती है।
आगे क्या बोला, एवं टीसी टोटल कॉस्ट और टीआर यानी कि कुल लागत, टीआर कुल रेवेन्यू परंपरागत प्रकार के होते हैं। अर्थात इसके जो वक्र हैं वो कैसे होते हैं, चाहे टीसी है चाहे टीआर है, वो परंपरागत तरीके के होते हैं, जिनको हम पहले ही पढ़ा चुके हैं। तो अधिकांश जो कर्व हैं वह यू आकार के होते हैं। तो इस प्रकार से आप यहां तक लिखेंगे। अब इसके बाद समझते हैं एक उदाहरण के द्वारा कि कोई फर्म बिक्री के द्वारा मतलब कितनी वस्तुओं को बेचकर कितना कितना लाभ प्राप्त कर सकती है। तो सबसे पहले चलते हैं, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि एक फर्म क्या करती है, एक वस्तु का प्रोडक्शन करती है, एक वस्तु का उत्पादन करती है और उसका जो मूल्य है उसने निर्धारित कर रखा है भाई कि हमें उसको आठ रुपए में बेचना ही है, ठीक है, ये मिनिमम प्रॉफिट है उसका। वस्तु एक है, उसने निर्धारित कर दिया कि हम इसको आठ रुपए में बेचेंगे। यहाँ पे लिखा है एमपी, इसका मतलब मार्जिनल प्रोडक्ट नहीं है, इसका अर्थ है मिनिमम प्रॉफिट। आठ रुपए से यदि वस्तु की कीमत नीचे जाती है तो हम नहीं बेचेंगे, क्योंकि उससे घाटा होगा। क्या होगा? घाटा होगा। अब अगली बात देखिए, अब फर्म क्या करती है, मिनिमम तो उसने कर दिया आठ रुपए में ही बेचेंगे हम, ठीक है, लेकिन उससे ऊपर यदि कीमत मिलती है, माना वो दस रुपए के हिसाब से वस्तु चली जाती है, यदि उसकी डिमांड बढ़ती है तो दस रुपए में वो बिकेगी, तो उसको होने वाला क्या है, देखिए यदि फर्म क्या करती है आठ रुपए के हिसाब से दस वस्तुएं बेचती है तो कितने रुपए मिलेंगे उसको, मात्र अस्सी रुपये मिलेंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं, इसी को लेते हैं कि यदि दस रुपए के हिसाब से वस्तु बेचती है यदि और वह सौ वस्तु बेचती है दस रुपए के हिसाब से, तो कितना लाभ उसको मिलेगा, कितना पैसा कमाएगी, हजार। यदि वही क्या करती है फिर हजार वस्तुओं को बेचती है और प्राइस क्या रहता है, दस रुपए रहता है, तो कितना पैसा मिलने वाला है, दस हजार। अर्थात जितनी ज्यादा बिक्री होगी तो उतना ज्यादा क्या है, पैसा आने वाला है। तो दो चीजें यहां पर मैंने आपको बताई कि एक है फर्म का न्यूनतम मूल्य, ठीक है, कि जिससे नीचे वो वस्तु को नहीं बेचेगी, आठ रुपए पर तो बेच देगी, लेकिन अगली आशा उसकी रहती है कि मैं उससे ऊपर बेचूंगा भाई, थोड़ा नहीं कि दस रुपए में बेचूंगा। अब बात आती है कि दस रुपए में यदि वो सौ बेचती है तो हजार मिलेगा, ठीक है, यदि वो एक हजार बेचती है दस रुपए के हिसाब से तो दस हजार रुपए मिलेगा। और जितना ज्यादा बेचती चली जाएगी, मतलब जितने ज्यादा उसकी वस्तुओं की बिक्री हो, एक लाख बेचती है गुणा दस, दस लाख बेचती है गुणा दस, तो उस प्रकार से बिक्री से उसकी जो रेवेन्यू है, जो उसकी आय है, वो बढ़ती चली जाएगी। तो सेल ज्यादा करनी है। कौन बोला? बामोल। अब बामोल को ये विचार कैसा आया भाई कि सेल करने से क्या होगा, कंपनी के पास ज़्यादा रेवेन्यू आएगा। वो ज्ञान उसको इसलिए हुआ कि वो अमेरिकन अर्थशास्त्री है और बहुत सारी कंपनियों में वो परामर्शदाता का काम कर चुका है। काम किया उसने कि भाई कोई फर्म अपनी वस्तु को, प्रोडक्ट को कैसे बेच सकती है। तो वर्तमान में क्या चलता है कि वर्तमान में थोड़ा हम देखें तो जो अल्पाधिकार का बिक्री अधिकतम मॉडल है, ये प्रबंधकीय सिद्धांत का मॉडल है। पहले के टाइम में क्या होता था कि आदमी स्वयं मालिक होता था, वही वस्तु का प्रोडक्शन करता था, वही बेचने वाला, ठीक है, मतलब वही मालिक, वही मैनेजर, ठीक है, वही लेबर, वही बेचने वाला, मतलब सब कुछ ऑल इन वन वही था। लेकिन जब से कंपनियों का, फर्मों का आकार बड़ा हुआ है, ठीक है, बड़ा हुआ है, तो मालिक अलग है, ठीक है, उसका ऑनर अलग है, उसके नीचे सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अलग है, उसके नीचे तमाम प्रकार के मैनेजर अलग हैं। तो मालिक तो अलग है भाई, तो उसने सारा काम दे रखा सीईओ को कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कि तुमने क्या करना है भाई, हमारी जो फर्म है इसकी पूरी देखरेख तुम्हें करनी है, ओके, और हम आपको एक पैकेज देते हैं कि इतने वेतन पर आपको काम करना है। तो जो बड़ी-बड़ी कंपनियाँ हैं वो अपने सीईओ को क्या करती हैं, बहुत पैसा देती हैं, बड़ा पैकेज देती है, करोड़ों का पैकेज उनको देती है एक साल का। किस लिए देती हैं कि तुम्हें क्या करना है कि हमारी जो वस्तु है उसको सबसे ज्यादा बेचना है भाई, तुम ऐसी तकनीकी लाओ, ऐसा दिमाग घुमाओ कि किस प्रकार से हम अपनी बिक्री को बढ़ा सकते हैं, तो इसलिए तो उसको पैसा दे रही है, ठीक है, एक साल का पैकेज। और पता चला कि मैनेजर काम का नहीं निकला, वो सीईओ काम का नहीं निकला और कंपनी घाटे में चली जा रही है, तो फिर क्या करेगी, जो फर्म है उसको क्या करेगी, निकाल देगी। क्या कर देगी, उसको निकाल देगी, फिर अगले सीईओ को बनाएगी कि जो कि कंपनी घाटे में चली गई थी उसको उठाने का काम करे। तो बामोल का सिद्धांत क्या है, प्रोफेसर बामोल ने कहा कि लाभ अधिकतम करना हमारा काम नहीं है, हमारा काम है, अर्थात फर्म का काम है बिक्री को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाना, बिक्री को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाना। तो जितनी ज्यादा वस्तुएँ बिकेंगी तो उतना ज्यादा पैसा आएगा, ठीक है जी, उतना ज्यादा क्या होगा, पैसा आएगा। तो एक यहाँ पर हम बात कर चुके हैं न्यूनतम लाभ के साथ बिक्री को अधिकतम करना है, अर्थात न्यूनतम लाभ हमने बात कर दी कि आठ रुपए पर तो उसको बेचना ही बेचना है कम से कम, और यदि हो गया सात रुपया तो कंपनी क्या करेगी, नहीं बेचेगी फर्म उसको, क्योंकि यहाँ पर उसको घाटा हो रहा है।
क्योंकि आठ रुपए तो उसने निश्चित कर रखा है भाई, ठीक है, अपनी कॉस्ट भी जोड़ रखी है, प्रॉफिट भी जोड़ रखा है, और पता चला कि सात रुपए, तो एक रुपए का उसको घाटा होगा तो वो नहीं बेचेगी। अगली बात इसी में आपको बता देते हैं कि जैसे जैसे फर्म का क्या होता है, आकार बढ़ता चला जाता है, मतलब वस्तुएं जिसकी ज़्यादा बिकेंगी तो फैक्ट्री और बड़ी होती है, जगह जगह वो फैक्ट्री खोलता है, और ज़्यादा जब प्रोडक्शन होता है तो कीमतें गिरती हैं, वस्तुओं की कीमतें क्या होती हैं, गिरती हैं, कम होती हैं, और डिमांड क्या होती है, बढ़ती है, तो फिर वस्तुएं क्या होंगी, ज़्यादा बिकेंगी। अब चलते हैं तर्क पे, किस पे चलते हैं, तर्क। बामोल ने तर्क दिए हैं किसके पक्ष में, बिक्री अधिकतम मॉडल के पक्ष में। क्या तर्क दिए हैं, उसने कहा कि बिक्री को अधिकतम करना चाहती है फर्म, कोई भी फर्म है, ठीक है जी, चाहे वो रिलायंस जियो है, वर्तमान की बात कर लेते हैं, चाहे वो टाटा मोटर्स है, चाहे फोर्ड है, चाहे बीएमडब्ल्यू है, और कोई भी डब्ल्यू है, ठीक। बिक्री को अधिकतम करना चाहती है, ठीक है, बिक्री को बढ़ाना है, तो बिक्री बढ़ेगी तो स्वतः ही पैसा आएगा, और बिक्री नहीं बढ़ेगी मेरे भाइयों तो पैसा कहाँ से आएगा। तो इसको लिखना है, बिक्री को अधिकतम करना चाहती है, यदि बिक्री घटती है, यदि फर्म की क्या होती है, बिक्री घटती है, उसकी वस्तुओं की डिमांड कम होती है, तो फर्म क्या करती है, चिंतित हो जाती है। जो फर्म का सीईओ है, मैनेजर है, उसका मालिक चिंतित हो जाता है, टेंशन में जाता है, अच्छा मेरे शेयर बाजार में इतने शेयर नीचे चले गए हैं, ठीक है, मुझे तो घाटा होने लग गया है, तो फिर क्या होगा। देखो बामोल क्या कहता है, ऐसे में ऋणदाता उसको उधार नहीं देते हैं। यदि कोई फर्म क्या होती है, घाटे में जाने लगती है, उसकी बिक्री घटती है, तो जो पहले उसको पैसा दे रहे थे उधार, बैंक हो गए, ठीक है, तो उसको पैसा उधार देना नहीं चाहेंगे, मतलब देंगे ही नहीं, उन्हें मालूम है कि घाटा में चला गया तो वापस कहां से करेगा, तो बैंक वाले उससे कट करना शुरू कर देंगे। ओके, और इसी के साथ जो फर्म की रेपुटेशन है, ठीक है, जो प्रतिष्ठा है मार्केट के अंदर, वो भी गिर जाती है, वो भी धीरे धीरे गिरने लगती है, लोगों का विश्वास उससे हटने लगता है। आगे बोला, वितरक व्यापारी उसकी वस्तुओं को नहीं खरीदते हैं, यानी कि जो वितरक थे, डिस्ट्रीब्यूटर थे, जो उसकी वस्तुओं को पहले ले रहे थे वितरक से, और उसके बाद पहुंच रही थी वो व्यापारी दुकानदार के पास, अब उसकी वस्तु को नहीं खरीदते हैं। अरे क्यों नहीं खरीदते हैं? क्योंकि मार्केट के अंदर उसकी डिमांड नहीं है, लोग उसको खरीद ही नहीं रहे हैं, तो फिर वितरक क्यों खरीदेगा? क्योंकि उसको तो बेनिफिट चाहिए, दुकानदार को भी क्या चाहिए, लाभ चाहिए, तो वो नहीं खरीदेंगे उसकी वस्तु को। ठीक है जी, एक कंडीशन तो ये हो गई कि यदि बिक्री घटती है तो कंपनी की चिंताएं बढ़ जाती हैं कि घाटा होने लग गया भाई, कंपनी डूबने वाली है, तो बैंक भी क्या कर देते हैं, हाथ खड़ा कर देते हैं, ना ना भैया हम तुम्हें लोन नहीं देंगे आगे, क्योंकि हमें मालूम है कि तुम चुका नहीं पाओगे, मतलब सबका विश्वास खत्म होता चला जाएगा। अगला बात ये करता है, ये तो विपक्ष में चलेगी, अब पक्ष में क्या करता है, यदि फर्म की बिक्री बढ़ती है, यानी कि फर्म कि बिक्री बढ़ती है, ज़्यादा वस्तुएँ लोग खरीदना शुरू कर देते हैं क्योंकि उसके अंदर क्वालिटी है, गुण है अच्छा वस्तु के अंदर, इसलिए तो खरीदेंगे। और उसकी वस्तु को ज़्यादा लोग क्या करते हैं, खरीदते हैं। यदि फर्म की बिक्री बढ़ती है, बिक्री कब बढ़ती है? जब डिमांड बढ़ती है, इसको उल्टा भी समझा जा सकता है, तो फर्म का आकार भी बढ़ेगा। अर्थात जैसे पेप्सी है, कोका कोला है, ये मल्टीनेशनल कंपनी है भाई। पहले तो अमेरिका में चली, जब उन्होंने देखा कि बिक्री बहुत बढ़ रही है तो सारी दुनिया में इन्होंने अपनी क्या कर दी, दुकानें खोल दी, अपनी फैक्ट्रियाँ लगा दी, तो आकार इनका बढ़ गया। ठीक है, एक ही जगह पे नहीं बढ़ा कि यहाँ से एक किलोमीटर के रेंज में चार किलोमीटर की रेंज में फैल गया, ऐसा नहीं है कि देश के कोने कोने में फैक्ट्रियाँ लग गई, विश्व के कोने कोने में इन्होंने अपनी फैक्ट्रियाँ लगा दी। ठीक है, तो फर्म का आकार बढ़ेगा। ओके, उसकी अब इससे क्या होगा, जब फर्म का आकार बढ़ेगा मतलब उसकी बिक्री बढ़ेगी, तो उससे उसका टीआर टोटल रेवेन्यू कुल आय भी बढ़ेगी। मतलब जितना जितना ज़्यादा बिकेगा, जितनी पेप्सी बिकेगी, जितना कोका कोला बिकेगा, तो क्या होगा, इससे फर्म अर्थात कोका कोला को लाभ होगा। TR total revenue, total revenue कुल बिक्री से प्राप्त होने वाली आय उसकी बढ़ेगी, तथा इसका फायदा किसको मिलने वाला, उपभोक्ताओं को कम कीमत पर वस्तु प्राप्त होगी। अब जो उपभोक्ता है, उपभोक्ता क्या चाहता है, फर्म वाला चाह रहा है कि मुझे ज्यादा लाभ हो, ठीक है। इधर उपभोक्ता जो कंज्यूमर है, हम है, हम क्या चाहते हैं कि कम प्राइस पर मिले। तो जब ज्यादा स्तर पर अर्थात बड़े स्तर पर प्रोडक्शन होगा, उत्पादन होगा, तो कीमतें गिरती हैं। माना कि हम कोका कोला की कंपनी है, पेप्सी की कंपनी है, उसको दस बोतल बनानी है, ठीक है, डिमांड दस की है और फैक्ट्री है बहुत बड़ी, ठीक है, इधर से बटन दबाया चालू कर दिया, ठीक है, तो जब मशीन चलेगी तो भाई वो दस बोतलों के लिए थोड़ी बन रखी है, उसमें तो हजारों बोतल एक साथ बनती हैं, ठीक है। अब दस बोतल बना देगा तो पता चला कि कितनी तो बिजली खा जाएगी, उसकी कॉस्ट अर्थात उतने की बोतलें नहीं बनेंगी, उतने की पेप्सी कोक नहीं बनेगा कि जितना कि हजारों में उसका क्या हो जाएगा, लागत आ जाएगी, कॉस्ट आ जाएगी। लेकिन वहीं पर यदि एक लाख बोतल यदि उसमें बनती है और वो एक साथ लगा दी गई तो देखिए फिर उसकी कॉस्ट वैसे ही वहाँ पर घट जाएगी, ठीक है। तो कुल मिलाकर आपने ये लिखना है। ओके, तो कहाँ से शुरू करना है, यह है अल्पाधिकार का बिक्री अधिकतम मॉडल, जो कि दिया है किसने, प्रोफेसर बामोल ने, जो कि एक अमेरिकन अर्थशास्त्री था, और उसने 1967 में एक बुक पब्लिश की। उसमें उसने कहा कि किसी फर्म का अंतिम उद्देश्य लाभ को अधिकतम करना नहीं, बिक्री को अधिकतम करना है। क्योंकि उससे पहले के जो अर्थशास्त्री थे वो बता रहे थे कि बिक्री को की जगह लाभ अधिकतम करना होना चाहिए। तो इसने जस्ट उसका उल्टा कहा कि उद्देश्य लाभ को नहीं, बिक्री को अधिकतम करना है। और बिक्री का अर्थ है कि वस्तुओं को बेचकर, ठीक है, प्राप्त कुल आय से है कि वस्तुओं को बेचकर जो आय प्राप्त होगी उससे अर्थ है किसका, बिक्री अधिकतम का। ये इसको दूसरा नाम कह सकते हैं कि न्यूनतम लाभ के साथ बिक्री को अधिकतम करना। और न्यूनतम लाभ क्या बोला, यहाँ पे आठ रुपए हम दे चुके हैं आपको न्यूनतम लाभ। तो इतना पहले आप लिखेंगे, ओके। इसके बाद आप क्या करेंगे, इधर लिखेंगे कि इसके अन्य नाम भी हैं। उसके बाद बताएंगे कि मॉडल जो है, जो कि बामोल ने दिया है, दो मॉडल उसने दिए हैं, एक स्थैतिक मॉडल है, ठीक है, एक वस्तु के साथ, ठीक है, और दूसरा है गत्यात्मक मॉडल, ठीक है, एक वस्तु के साथ भी और बहुल वस्तु के साथ भी है, ओके। यहाँ पर जो हम स्टडी कर रहे हैं इस मॉडल की बात करेंगे कि भाई ये मॉडल एक वस्तु के लिए है और यह विज्ञापन रहित मॉडल है। उसके बाद आप इसकी मान्यता लिखेंगे जिस प्रकार से यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक। उसके बाद आप क्या करेंगे, ये तर्क देंगे, ठीक है, तर्क देंगे, तो इन तर्कों को आप लिखेंगे। साफ साफ आपको दिखाई दे रहे होंगे भाई तर्क क्या क्या दे रखे हैं। और बाकी ये चीज हमने आपको उदाहरण के द्वारा बता दी कि किस प्रकार से ये जो baamol Ka bikri adhiktam model है ये उसका सरलीकरण है, सिंपल भाषा में है। तो I hope कि आपकी समझ में ये सारी बातें आ गई होंगी। ये वीडियो का part-1 है, अर्थात baamol का जो सिद्धांत मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूँ यह पहला पार्ट है। दूसरे पार्ट में हम आपको बताएंगे कि डायग्राम पर जो baamol Ka bikri adhiktam model है अल्पाधिकार के अंतर्गत किस प्रकार से baamol ने उसको बताया है।